Hi guys, it's your boy Mr Chapter. I hope आप सब खुश होंगे, बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। तो गाइस आज का लेक्चर है 808 का एडवांस लेक्चर जो मैं आपको आज देने वाला हूँ, पार्ट 280 ऑफ 808 kicks. पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि piano roll के अंदर हम 808 को कैसे उसके साथ हम खेल सकते हैं, उसके साथ कैसे क्रिएटिव हो सकते हैं। बट 808 का सिलसिला वहीं ख़त्म नहीं होता। 808 का मेन खेल जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है प्रोडक्शन फेज़ के अंदर ही, और मैं बिना बकवास करे जल्दी से शुरू करता हूँ। तो गाइज़ अभी के लिए मैं इमेजिन करते हैं, suppose we are suppose we are making a beat, okay. तो हम कुछ भी एक melody बना दे रहे हैं अभी। सिंपली पैक्स में जाएंगे, इंस्ट्रूमेंट्स में जाएंगे, कीबोर्ड में जाएंगे, हमने वही अपना घिसा पीटा ग्रैंड पियानो उठाया। घिसा पीटा नहीं, बहुत अच्छा है प्रोसेसिंग जब होती है इस पर, सो सॉरी ग्रैंड पियानो। <laughs> ओके, तो हमने कोई भी chord progession लगाई, एफ शार्प पे लगा दें। तो गाइस एक ऐसे हमने chord progession बना लिया और हम जल्दी से एक drums डाल देते हैं इसमें जल्दी से।
तो गाइस हमने एक सिंपल से के drums बना लिए हैं इसके अंदर। तो अब हम करते हैं के 808 ऐड। हम कल वाली एक 808 लेते हैं जो हमने कल ली थी। अगर आपने मेरा पिछला लेक्चर देखा है तो आपको पता लग जाएगा मैंने कौन सी ली थी। आ, तो मैंने बेसिकली हाँ इस ड्रम से किक से ये ये 808 ली थी। गाइस अब पता है क्या है कि 808 का भी एक सुर होता है और जो अपने ऊपर किक क्लैप हाई हैट्स लगा उनका भी एक सुर होता है। तो अभी तो हमने इसको ऐसे ही प्रोग्राम कर दिया, बट फर्दर जब भी हम आगे से प्रोडक्शन करेंगे तो हम वही किक, वही क्लैप और वही स्नेयर लेंगे जो कि उस scale में या फिर कह सकते हो उस की के अंदर आ रहा होगा। ध्यान से सुनना, अभी हमने जो अभी chord progession लगाए वो हमारे एफ शार्प के अंदर थे, ठीक है। तो अब आगे से जो भी हम किक क्लैप स्नेयर लेंगे वो हम उसी की लेंगे, एफ शार्प की ही लेंगे। उससे क्या होता है, आपका क्या है कि एक वो गाना ट्यून रहता है आपका। कभी भी आप फॉर एग्जांपल आपका पियानो एफ शार्प में अगर और अगर आप किक और स्नेयर एफ शार्प की लगाओगे ना, और वहीं पे आप अपनी किक कोई भी एक नोट जैसे आप डी की लगा लेना वहाँ पे, तो आपको डिफरेंस पता लग जाएगा कि वो एफ में कितना प्यारा ब्लेंड साउंड कर रहा होगा रेदर देन वो डी वाला हल्का सा ऑफ साउंड कर रहा होगा। इसलिए ट्यून वाली चीज़ लेना अच्छा रहता है। और यही चीज़ 808 में, और 808 में तो ये चीज़ बहुत मेजर प्ले होगी। अगर आपकी 808 ही सुर से बाहर है मेन गाने के तो पूरा गाना ख़राब, और 808 ही आपकी गाने की जान होती है, या फिर बेस कह सकते हो आप। तो हम पता कैसे लगाएंगे कि हमने जो सैंपल लिया उसका सुर क्या है। जनरली अगर आप अच्छे सैम्पल्स यूज़ कर रहे हैं तो उसमें सुर लिखा ही होता है। अब इस केस में हमारे पास नहीं है, पता कैसे लगाएंगे। गाइस बहुत अच्छा लेक्चर देने वाला हूँ आज का। मेरे को भी अब जाके इस पर अच्छी डिटेलिंग इसलिए मैं आप सबको बता पा रहा हूँ, क्योंकि मैं पहले अब मैंने आपको बताया था मैं अपनी डिज़ाइन के यूज़ करता था, उसमें मैं कोई भी सुर यूज़ करूँगा तो बैठ जाता था। बट अभी हम सैम्पल्स पे हैं, इसलिए ध्यान से भी ये लेक्चर देखना, मैं कहीं चीज़ें बताऊँगा इसमें। तो गाइस सबसे पहले सुर में करने के लिए क्या करना होता है, पहले राइट क्लिक करा इस किक पे, हम गए इस पे, हम गए सॉरी आप इस पे वापस या यहाँ कर सकते हो आप लोड सैम्पल पे, माय बैड माय बैड, आप डबल क्लिक करोगे इस पर ये खुल जाएगा। मैं चाह रहा था आपको एक थोड़ा सा उस वे में बता दूं कि और कोई अच्छे से ऑप्शन है, क्योंकि कुछ बंदे बहुत ही ज़्यादा बेसिक से चाहते हैं, बट इतना बेसिक भी एफ एल नहीं दे रहा हमें, एल ओ एल। तो डबल क्लिक करके हम इसे खोल लेंगे। अब पता कैसे लगाएं, राइट क्लिक किया, पिच करेक्टर में गए, ध्यान से सुनना, ऑडियो एडिटर, ऑडियो एडिटर में गए हम, एडिट इन ऑडियो एडिटर, आपको दिख रहा होगा कैसे, राइट क्लिक किया, एडिट इन ऑडियो एडिटर, इसके अंदर हम गए, ये हमारा एडिसन खुल गया है। तो मैं अगर मैंने आपको पहले लेक्चर में ही बताया था कि एडिसन क्या है, हमारे वेव फॉर्म को, हमारा जो ऑडियो का वेव फॉर्म होता है उसको उठा लेता है। बेसिकली जो स्पेक्ट्रम होता है हमारा, हमारे जो पूरी वेव होती है, एक एम्पलीट्यूड से शुरू होकर होती है, वो सारी इसमें रिकॉर्ड होती है, एक स्पेक्ट्रम उसका वेव का रिकॉर्ड हो जाता है। अगर मैं आपको इसको जूम करके दिखाऊं, ये देखो आई वेव्स आई, यही चीज़ है। अब हमें पता कैसे लगाना है, तो हम इसमें जाएंगे, ये आपको दिख रहा है पी लिखा हुआ है जहाँ पे पी, इसको रीजन्स बोलते हैं। वैसे पी गया, पी दिखा आपको, इस पी पे दबाने के बाद सबसे नीचे देखो आपको डिटेक्ट पिच रीजन्स दिख रहा है, दिख रहा है डिटेक्ट पिच रीजन्स, सिंपली दबा दो। हमने क्या किया, हमने पिच रीजन्स दबा दिया। कौन सा सुर बताया इसने हमें जो शुरू हो रहा है, इट्स जी शार्प। अब हम क्या करेंगे, अब हम सिंपली ये करने वाले हैं, अब जैसे इसने लिख दिया कि इसका सुर जी शार्प है, तो मैंने आपको आई गेस पिछले मतलब लास्ट सेकंड लेक्चर में या मतलब किसी एक लेक्चर में मैंने आपको ये चीज़ बताई थी, piano roll का शायद जब हम बात कर रहे थे या drums programming कर रहे थे, कि अगर हम कोई भी सैंपल, हम जैसे ये वाला जो क्लिक करते हैं, हम कोई भी चीज़ लगाते हैं तो वो सी नोट पे ही लगती है जाके। कोई भी अगर आप चैनल रैक पे सिलेक्ट करते हो तो वो सिलेक्शन कहाँ जाती है, आपकी सी नोट पे जाती है। अब गाइज एक चीज़ सोचो, एट ओ के 808 की हमारी है जी शार्प सुर में, लग रही है वो सी के नोट पे जाके। तो कल को अगर आपको 808 अरेंज करनी होगा आपको कितनी दिक्कत लग जाएगी कि यार जी शार्प आपने मान लो आपने scale हाई लाइटनिंग से जी शार्प सुर लगा दिया, अब आपको, आपको ये पता लगे कि ये नोट सुर में और ये नहीं है। आपने घोस्ट चैनल्स ऑन करके जो मैंने सेटिंग्स बताई थी piano roll की, जिससे आपको पता लग जाए कि इस सुर के अंदर और कौन कौन से नोट्स आते हैं। अब हमारी 808 है जी शार्प में और आपकी आ, वो सिलेक्शन जाके लग रही है सी नोट में अगर आप चैनल रैक से लगा रहे हो। तो कल को आपको 808 में और एक दो सुर ऊपर नीचे करना है तो आपकी तो बैंड बज जाएगी उसमें, कि आपको पता कैसे चलेगा कि आप कौन से, मतलब आपको कॉपी लेके बैठना पड़ेगा कि हाँ भाई ये नीचे उतने गैप से। तो वो भसड़ आपकी दूर करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, आपको इसको फिर से डबल क्लिक करना है, आपका ये खुल जाएगा। खुलने के बाद आपको इस पर दबाना है, ये दिख रहा है आपको ये झूला सा बना हुआ, इस पर दबाओगे। इस पर दबाने के बाद हमारा सुर क्या था, हमने स्पेक्ट्रम में देखा था जी शार्प, जी शार्प देखो C D E F G G sharp, G sharp ये है हमारा। इस पर आप सिंपली माउस से, ध्यान से सुनना, माउस से राइट क्लिक कर दोगे, अब हमारा रूट नोट सेट हो गया जी शार्प पे। तो अब जो किक हमारी, ये जो किक थी हमारी, जो लग, चैनल रैक पे लगाने के बाद सी पे बज रही थी, अब वो साउंड जी शार्प पे ही बजेगी। तो जब हम सी सिलेक्ट करेंगे तो वो सी के सुर में वो हो जाएगी किक और वो सी के नोट पे ही प्ले हो रही होगी। कहने का मतलब अब ये आपकी 808 किक अपनी प्रॉपर पोजीशन पे आके बैठ चुकी है। अगर आपको इस चीज़ का एग्जाम्पल चाहिए तो मैं आपको दिखा देता हूँ। C D E F G G sharp था, ओके। अब हम जाएंगे piano roll में और यहाँ देखो मैजिक, और यहीं पे ये लगाओ, आया डिफरेंस, जान आ गई। ये इसकी बाय डिफ़ॉल्ट थी। तो गाइस ये चीज़ ना मैंने शुरू में इसका, मैंने बहुत ऐसे सहा है मैंने ये चीज़ कि मैं भी ऊपर ऊपर नीचे कॉपी लेके बैठा हुआ पागल हो गया था। फिर तभी से मैंने 808 यूज़ करना बंद कर दी थी। कहीं ना कहीं मेरे को फिर एक बेस लीला, शाउट आउट टू बेस लिया, उनका एक 808 डिज़ाइन का लेक्चर मेरे को दिखा, क्योंकि वो गाइज एक्चुअली साउंड डिज़ाइनर से, वो उन्होंने साउंड डिज़ाइनिंग सीखी हुई है। एंड uh, हम तो भाई YouTube से करने वाले बंदे थे शुरू से, तो उनकी एक 808 डिज़ाइन की लेक्चर थी, तो मैंने उसे 808 डिज़ाइन करी। बट क्या होता है ना, हर गाने में वो 808 भी अच्छी नहीं लगती, क्योंकि हर गाने का एक अपना टेक्सचर होता है। तो वापस से मेरे को इस पर आना पड़ा। तो फिर शाउट आउट टू मैं एक बंदे को दूंगा, सैज ऑन द बीट को, उसका मैंने एक पुराना लेक्चर देखा था और वो पुराने लेक्चर को मैं वैसे ही एक मज़े में देख रहा था और मेरे को वहाँ से वो चीज़ दिख गई। मैं कहा ये बंदा ये चीज़ क्यों कर रहा है, ये तो कहीं नहीं देखी मैंने। तो फिर मैंने खुद से ट्राई करी, तो तब जाके पता लगा कि वो उस जो जो ये प्रोसेस मैंने आपको बताया, इससे वो 808 किक अपने प्रॉपर पोजीशन पे जाके बैठ जाएगी, अपने प्रॉपर सुर में आ जाएगी। अब ये तो हो गया कि हमें सुर में कैसे लाना है, ठीक है। अब देखो अब क्या होता है, आ, दो मेथड मैं आपको एक चीज़ के बताऊंगा। अब क्या होता है कि जैसे आपने 808 किक लगा दी, आपको किक पसंद तो आ गई है, बट आप चाह रहे हो यार जितने टाइम तक मैं चाहूँ ना ये किक उतने टाइम तक बचे। अगर मैं अभी इसकी केस लूँ, अगर मैं इसको बंद कर देता हूँ, सॉरी इसको मैं सोलो डायरेक्ट कर देता हूँ, मेहनत बचेगी। ये देखो, ये देखा आपने, ये यहाँ पे यहाँ पे इस पॉइंट पे आके 808 बंद ही हो गई है, तो यहाँ का तो कुछ फ़ायदा नहीं रहा। और मैं चाह रहा था यार मेरे गाने में मैं 808 यहाँ तक कांस्टेंट प्ले करूँ, शुरू से लेके यहाँ बंद होनी चाहिए मेरी इस पॉइंट पे, तो डू वो चलता रहना चाहिए। और अभी क्या है, यहाँ बिल्कुल फेड होगी इस पॉइंट पे आके। इसके सोल्यूशन मैं आपको बताता हूँ गाइस, ये बहुत एडवांस चीज़ है लेकिन बहुत अच्छी चीज़ है। ये इतना एडवांस नहीं है, ये बेसिक समझने की बात है। देखो मैं आपको अभी भी बोल रहा हूँ, कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठना, क्योंकि आप अभी लर्निंग फेज़ में हो। जब आप इसको रेगुलर करने लग जाओगे, आपके हाथ के लिए मक्खन ये मतलब ऐसी चीज़ हो जाएगी यार ये क्या प्रोडक्शन है, आसान है। और उससे उससे और अच्छा बेनिफिट क्या होगा, कल को कोई प्रोड्यूसर ने कोई बीट बना रखी होगी तो आपको पता लग जाएगा अच्छा यार इसने तो ये चीज़ लगाई है, मैंने भी लगाई थी कुछ दिन पहले।
वही लर्निंग है गाइस, वही लर्निंग है। आपको एक बार समझ आ गई ना कौन सी चीज़ कहाँ से लग रही है, आप फिर खुद उसके अंदर ऐड ऑन करके कुछ अपना नया बना सकते हो। बैक टू किक, ये देखो अब आपको उसके लिए क्या करना है, आप वापस यहाँ पे थे, आप फिर यहाँ पे गए, इसी पे चूल्हे पे आपने एनवेलप दबाया। एनवेलप दबाने के बाद आपने अटैक को बिल्कुल बंद कर देना है, डिके को बिल्कुल बंद कर देना है, सस्टेन को बिल्कुल बंद कर देना है, रिलीज़ को बिल्कुल बंद कर देना है। होल्ड बापा जी हमारे बचेंगे, इनको पूरा कर देना है। होल्ड से क्या होगा, जब तक आपके पास दबा होगा आपके पास उसका होल्ड है। देखा क्यों नहीं आया यहाँ तक साउंड, उसकी मैं वजह बताता हूँ। देखो गाइस, होल्ड का मतलब क्या होता है कि होल्ड का हमने बेनिफिट क्या होता है कि कई बार हमारी 808 kicks होती हैं, 808 kicks में क्या होता है कि हमें चाहिए इतना ही पोर्शन और वो बज इतना जा रहा है, वो इसलिए क्योंकि हमारे पास उस किक का होल्ड नहीं था उस पॉइंट पे। अगर मैं ये दबाऊँ, देखो अब ये यहाँ तक ही बज रही है, अगर मैं वो होल्ड पूरा नहीं करता तो मेरे हाथ में उसका कंट्रोल नहीं रहता किक का। तो ये तो सबसे पहला पॉइंट था, ठीक है। अब कह रहे हो कि भाई तू बे बेवकूफ़ क्यों बना रहा है, तूने बोला था हम किक को लंबी करेंगे, कर रहा हूँ गाइस, उस पर भी आ रहा हूँ, बट ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसको भी आप होल्ड को अपने पास रखना क्योंकि आपके पास उस किक का पूरा होल्ड रहेगा जब तक आपको वो चीज़ चाहिए, आप किक के साथ खेल सकते हो। अब एक पॉइंट और बता रहा हूँ, फिर मैं किक को लंबी करना बताऊँगा, वो एक्चुअली सबसे एंड पॉइंट है एडवांस का, तो वही है ना, धीरे धीरे करके आएंगे, सारे पॉइंट्स कवर करते आऊँगा। एक पॉइंट भी मिस हो गया, आप बोला कि भाई तूने ये नहीं बताया, तो ठीक है मैं आ रहा हूँ, उस पर भी आ रहा हूँ। क्या है कि थोड़ा सा इंटरेस्ट बना के रखना पड़ता है, समझा करो, नया नया चैनल है, नया नहीं है पुराना ही, क्लासेस नहीं है, ठीक है। तो <laughs> होल्ड को पूरा कर दिया। अब गाइज एक पॉइंट, सेकंड पॉइंट कॉपी में लिखो कि यार आ, मैं जब भी ना 808 बनाता हूँ, अगर किसी ने 808 से थोड़ा खेल लिया तब तक, कह रहे हो कि यार मैं जब भी 808 बनाता हूँ ना, तो जब भी मैं ये नोट करता हूँ यार, ये नोट ना उसकी ना वेलोसिटी फिर भी बज रही होती है थोड़ी थोड़ी, मतलब या फिर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो इसकी वेलोसिटी फिर भी बच रही होती है मेरे पास। हाउ टू ओवरकम दिस, इसका सिंपली क्या करना है, अब आपके पास आपको आ जाना है पेचकस पे, पेचकस नहीं कहते, क्या कहते हैं इसे, जो भी है ये टूल, टूल कह लो इसे, ठीक है। इस पर आप गए, इस पर आप जाने के बाद आपको दबाना है कट सेल्फ, कट सेल्फ दिख रहा है, cut self, cut self, cut self दबा दो। इससे क्या होगा, आप जब भी आप वो करोगे 808 प्ले करोगे तो वापस में जब भी आएगा अपने आप बंद हो जाएगा। देखा, अपने आप बंद हो गया वो।
तो ये थे दो चीज़ें। अब फाइनल चीज़ जो इस वीडियो की है, 808 को लंबा कैसे करें। गाइज इसमें आपको आने वाला है मज़ा। अब इसको कैसे करते हैं देखो, एक बार मैं इस 808 को डिलीट कर रहा हूँ, मैं वापस इसको लाऊंगा। देखो हम इस, हमने इसको खोला, हम वापस से अपने ऑडियो एडिटर में जाएंगे, हम इसमें करेंगे, आ, ये आपको मैग्नेट दिख रहा है, मैग्नेट में जाने के बाद कर दो snap to zero crossing. Snap to zero crossing का अर्थ क्या है मैं आपको बताता हूँ। गाइस आपको वेव दिख रही है, ज़ीरो क्रॉसिंग का अर्थ क्या होता है, एक वेव का आई थिंक मैं वो टर्म मेरे दिमाग से निकल गया, आई थिंक क्रस्ट करके ऐसा कुछ नाम होता है उसका, सो सॉरी मैं दिमाग से निकल गया, एक्चुअली फिजिक्स पढ़े टाइम हो गया मेरा, जेई तो नहीं हुआ था बट टाइम तो हो गया ना यार फिजिक्स पढ़े, तो मेरे दिमाग से वो चीज़ निकल गई। बट जो पढ़ रहे हैं बच्चे उनको समझ आ जाएगा, उसका कुछ ऐसा नाम होता है, अ, एक सेकंड गूगल कर लें, आ, आ, चलो छोड़ो, मैं डाल दूंगा, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा उसको क्या कहते हैं। तो उसमें क्या होता है गाइस, ये जो आपके एम्पलीट्यूड का है, ये जो वेव है, इसका जो स्टार्ट है और इसका जो एंड है, ये कहाँ हो रहा है, इसका अगर मैं मान लूँ अगर ये यहाँ से स्टार्ट हो रही है तो ये एंड जाके यहाँ पे हो रही है ना, तो ज़ीरो क्रॉसिंग से स्नैप टू ज़ीरो क्रॉसिंग से क्या होगा, अब देखो हमारे ना, हम जब माउस से सिलेक्ट करेंगे रीजन्स तो यार ह्यूमन एरर आने के पूरे चांस हैं कि वो पूरा ठीक होगा नहीं होगा, थोड़ा सा उसमें ह्यूमन एरर आने के चांस रहते हैं वीडियोज़ में तो सिलेक्शन के टाइम पे। तो उसमें आपको क्या करना है कि अगर आप ज़ीरो क्रॉसिंग ऑन कर दोगे तो वो ह्यूमन एरर आपका काट देगा और वो वेव के बिल्कुल स्टार्टिंग से एंड पॉइंट तक आपको सिलेक्ट करके दे देगा। तो ज़ीरो क्रॉसिंग हमने ऑन करा था, हम इस रीजन को सिलेक्ट कर लेते हैं। हमने इतने रीजन को सिलेक्ट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, ध्यान से सुनना गाइस, अब हम फिर से अपने पी पे आएंगे रीजन्स में और इसमें दबा देंगे सेट लूप। सेट लूप, इससे क्या होगा गाइस, अब जैसे ही आपके eight o eight o eight kick बजेगी इस पोर्शन पे आके वो लूप, लूप हो जाएगी। तो कहे कि जो वो वेव थी डू, वो अब कांस्टेंट हो जाएगी डू, यहाँ तक तो आई वो अपने अपने आप डू, यहाँ पे आके वो जो ये एरिया था ये लूप हो जाएगा। इसको लेके कैसे आना है, अब आपने ये सिलेक्ट कर लिया था, अब आपको पता है कंप्यूटर का बेसिक होता है सिलेक्ट ऑल किससे होता है, कंट्रोल प्लस ए से, कंट्रोल ए दबाया, ये आपका सिलेक्ट हो गया। अब ये आपको दिख रहा है सबसे राइट में ऊपर, ये इस, इसको दबा के रखो और यहाँ डाल दो नीचे, ये आपकी किक यहाँ पे आ गई दूसरी वाली नहीं बन के। अब मैं इसको यहाँ पे एक्सटेंड करूँ, ये आ गया। अब आपको अब आपको सुनाई दे रहा होगा यार इतनी ड्रिल्ड साउंड क्यों आ रही है। ये ड्रिल साउंड इसलिए आ रही है गाइस क्योंकि आपको ना किक के साथ थोड़ा सा हिडन ट्रायल करना पड़ेगा, क्योंकि हर किक का ना एक अपना टेक्सचर होता है। इस किक में ये साउंड इसलिए आ रही थी क्योंकि ना हमने थोड़ा सा और बड़ा अगर हम इसका रीजन ले लें तो ये ये भी साउंड हट जाएगा। ज़ीरो क्रॉसिंग होना, अगर हम इसका थोड़ा सा और बड़ा पोर्शन ले लें तो खाई तो ये ओवरकम हो जाती है। ये चीज़ आपको थोड़ी सी देखनी पड़ेगी, हर किक के ऊपर होता है कि, कि आ, वो ऐसे वो मतलब ग्र वाली ड्रिल साउंड ना दे, वो आपको थोड़ा सा हिडन ट्रायल इसमें खेलना पड़ेगा। देखो कम हो, कम होगा, कम हुआ, देखा आपने। अगर हमने अब ज़्यादा रीजन सिलेक्ट किया वो कम हो गया। अब देखो वो हट गया। यही है आपको रीजन जितना मैं मैं भी आपको यही सजेस्ट करूँगा कि रीजन ज़्यादा सिलेक्ट करो। रीजन ज़्यादा सिलेक्ट करने से क्या होगा कि वो हिडन ट्रायल करने की मेहनत बच जाएगी। एक अच्छे अमाउंट का रीजन आप सिलेक्ट कर लो और उसको लूप कर दो। किक बजते ही वो, मैं बता रहा हूँ तो अभी हम, मैं अभी आपको आगे सैंपल किट्स दूंगा, उसकी क्या इतनी प्यारी 808 हैं, अभी तो एफ एल की स्टॉक है तो इसमें इतना मज़ा नहीं है, बट जो हार्ड किक्स होती है ना वो जब ऐसे लगती हैं लगातार। आ, नेज़ी का एक गाना था रुकता ना, नहीं मैं रुकने नहीं वाला, उसमें उसने ऐसे ही सेम डिट्टो यूज़ करी हुई है जो उसने पूरा दबाया था। उसकी पूरी 808 बजी है एक सेक्शन में कि वो पूरी दस सेकंड तक कांस्टेंट 808 बजी है, जो कि इतना तगड़ा इंपैक्ट क्रिएट करी थी वहाँ पे। तो गाइज़ ये था 808 का एडवांस लेक्चर। मैं बता देता हूँ मैंने आज कौन कौन से तीन पॉइंट्स रिकवर करे। पहला पॉइंट था कि हम अपने 808 को कैसे हम अपने आप उस पर अपना होल्ड रख सकते हैं और उसको पहली बार सुर में कैसे ला सकते हैं कि जो 808 है उसको अपनी करेक्ट सुर वाली पोजीशन पे। दूसरा, हमारे पास उसके पास पूरा होल्ड रहेगा। तीसरा, जो कट सेल्फ है मैंने बताया था कि ओवर लेना हो, जब दूसरी 808 किक बजे तो पहली वाली ऑटोमेटिक बंद हो जाए। और फोर्थ पॉइंट है कि अपनो अपनी 808 को अपनी मर्जी तक कैसे एक्सटेंड करते हैं। एक और पॉइंट इंपॉर्टेंट, वीडियो मत काटना, अभी सुनो एक पॉइंट। अगर आपने लास्ट वाला पॉइंट किया है, फोर्थ पॉइंट, कि आपने 808 को अपनी एक्सटेंड कर दिया है, तो आपको जो कट सेल्फ और वो वाला जो पॉइंट था, कट सेल्फ भी नहीं, इनफैक्ट जो वो वाला पॉइंट था होल्ड वाला, आपको वो होल्ड वाला पॉइंट करने की ज़रूरत नहीं है एनवेलप में जाके। अगर आपने ये कर दिया है, अगर आपने खुद से 808 को एक्सटेंड कर दिया तो होल्ड वाला पॉइंट वहाँ पे कट चुका है आपके लिए। फिर आपके लिए बच गया सिर्फ कट सेल्फ और उसको सुर में डाल दो, ख़त्म काम। आपकी 808 आपके लिए तैयार है खाने के लिए <laughs> बीट को। <laughs> ओके, तो गाइस आज के लेक्चर में इतना ही। Thanks for watching.